हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी kark Rashi या कर्क लग्न है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा कि ब्रह्मांड का सबसे ताकतवर ग्रह आपके साथ है, आपकी समस्याएं अब दूर होने वाली हैं और रंक से राजा बनाएंगे शनिदेव। तो ये जो kark Rashi के जातक हैं, इनके लिए ये वीडियो, मैं ये नहीं कह सकता कि हाँ यदि सौ लोग हैं तो सौ के सौ लोगों के लिए ये सही है, परंतु ज़्यादातर लोगों के लिए वीडियो सही रहने वाली है। किनके लिए ये बातें घटित होंगी जो मैं बताऊंगा और किनके लिए ये बातें घटित नहीं होंगी ये भी हम जानेंगे और हम उपाय भी जानेंगे, साथ में महत्वपूर्ण एक हम चर्चा भी करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियो आपने पहले बहुत सारी देखी होगी, क्योंकि वीडियो देखना महत्वपूर्ण नहीं है, उसको समझना महत्वपूर्ण है। वीडियो तो आप देखते हैं, थोड़ा आपने दो मिनट देखा और फिर छोड़ दिया, पूरा वीडियो नहीं देखने की वजह से या आपको स्क्रिप्ट करके देखते हैं तो इसकी वजह से भी वीडियो क्लियर होती नहीं। फिर आप लोग को लगेगा कि, और कमेंट भी आप कर सकते हैं कि आपने जो बताया वैसा कुछ हुआ नहीं है। हमने तो ऐसी बहुत सारी वीडियो देखी है पहले, इसीलिए मैं कहता हूं कि वीडियो को पूरा लास्ट तक, और एक बार में ना समझ में आए तो दोबारा देखिए, समय ना हो तो बाद में देखिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चलिए चर्चा करते हैं, और ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे है। तो शनिदेव का अब जो है तो बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है। शनिदेव अभी तक वक्री थे, अब मार्गी होने जा रहे हैं। ये शनिदेव 4 नवंबर 2023 को वक्री से मार्गी होने जा रहे हैं। तो ये कैसे आपको लाभ देंगे, आइए जानते हैं। शनिदेव जैसे कि आपके अष्टम भाव में इस समय कुंभ राशि में ही अपने मूल त्रिकोण राशि में गोचर कर रहे हैं और ये आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। तो अब कुछ लोगों का प्रश्न हो सकता है कि अष्टम भाव में शनिदेव गोचर कर रहे हैं तो कैसे अच्छा रिजल्ट देंगे, जानेंगे। पहले जान लेते हैं कि क्या रिजल्ट देंगे। तो शनिदेव अभी तक यदि आप मानसिक रूप से परेशान थे तो अब मानसिक स्थिति जो आपकी खराब चल रही थी, द्वंद्व चल रहा था मन में, वो अब दूर हो जाएगा। आपके मन में एक अनजाना जो भय चल रहा था, कुछ न कुछ बातों को लेके आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, उससे भी शनिदेव अब मुक्ति दिलाने वाले हैं। साथ में आपके दाम्पत्य जीवन में यदि समस्याएं, वाद विवाद की स्थिति बनी थी, उससे भी मुक्ति प्राप्त होगी। साथ में यदि पार्टनरशिप में आप व्यापार कर रहे थे और वहां पर कहीं ना कहीं वाद विवाद नुकसान हो रहा था, तो व्यापारियों के लिए भी ये लाभदायक सिद्ध होने वाला है। साथ में शनिदेव आपके जीवन में कार्य क्षेत्र को लेके यदि आपका करियर है, आप कुछ नौकरी करते हैं या प्रोफेशन करते हैं, वहाँ पर यदि समस्याएं आ रही थी, लोग आपको दबा रहे थे, आप जो कर रहे थे उसका क्रेडिट आपको नहीं प्राप्त हो रहा था, तो अब मिलने वाला है। साथ में सरकारी क्षेत्र से समस्याएं आ रही थी, वहां से भी छुटकारा मिलेगा। आपके पिता के स्वास्थ्य में यदि समस्याएं थी, स्वास्थ्य ठीक नहीं था, तो आपके पिता के स्वास्थ्य को भी अब लाभ प्राप्त होगा, आरोग्यता प्राप्त होने वाली है। साथ में आपके जीवन में, आपके घर परिवार में यदि कलह का माहौल बना हुआ था, तो अब वो कलह दूर होके आपस में प्रेम बढ़ेगा। और अस्थायी संपत्ति, पैतृक संपत्ति में भी वृद्धि होने वाली है, या पैतृक संपत्ति से संबंधित यदि कुछ बात ब्याह चल रहा था, उलझने चल रही थी, वहां से छुटकारा मिलने वाला है और आपको विजय प्राप्त होने वाली है। आपके वाणी से लोग बेवजह शत्रु बन जा रहे थे, अब वही लोग आपके साथ मित्रता निभाएंगे और आपको सहयोग करेंगे। तो देखा जाए तो शनिदेव आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण रोल अब निभाने वाले हैं। चाहे आपको वाणी को लेके हो, चाहे आपको धन के धन की समस्या चल रही हो, चाहे आप जैसे मैंने बताया कि व्यापारी हो, तो आप लोगों के लिए ये शनिदेव अब वक्री से मार्गी होके ये सब रिजल्ट देने वाले हैं। परंतु यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अब शनिदेव अभी तक, अब कहेंगे कि भाई कुंभ राशि में तो शनिदेव जनवरी से ही हैं, तो अभी तक हमको कुछ दिए नहीं, और हमने बहुत सारी वीडियो जनवरी से लेके अभी तक बहुत, ये तो अब पूरा साल ही जाने वाला है, हमने हजारों वीडियो देख लिए पर कुछ हुआ नहीं। उसका कारण क्या था ये समझ लीजिए, क्योंकि शनिदेव अभी तक अंश बल से बहुत ज़्यादा कमज़ोर थे और शनिदेव अब अंश बल से मजबूत भी हो चुके हैं। साथ में शनिदेव अभी तक वक्री थे और वक्री होने, अब जैसे शनिदेव पहले अंश बल से बहुत कमज़ोर, फिर जैसे थोड़ा उनका बल बढ़ा तो वो वक्री हो गए। अब अब उनको मौका मिला है कि वो जो रिजल्ट देना चाहते थे आपको, अब वो दे पाएंगे। ये बात सही है कि अष्टम भाव में शनिदेव जब होते हैं तो बहुत ज़्यादा पीड़ा देते हैं, ये बात तो सर्वविदित है। और जैसे मैंने बताया कि शनिदेव यहाँ यहाँ पर दृष्टि डालेंगे, वहाँ भी लाभ दे रहे हैं, तो शनिदेव की दृष्टि अच्छी नहीं मानी जाती, ये बिल्कुल ठीक बात है। परंतु यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अपनी मूल त्रिकोण राशि में है और आपके सप्तम भाव के भी तो अधिपति हैं, ये आपके सप्तमेश भी तो बन रहे हैं।
और जब कोई ग्रह मार्गी होता है और अपने मूल त्रिकोण राशि में है तो वो कहीं ना कहीं उतना खराब रिजल्ट नहीं देता जितना कि बाकी स्थिति में देता है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात और भी है कि शनिदेव की स्थिति आपकी जन्म कुंडली में कैसी है। यदि शनिदेव आपकी जन्म कुंडली में अच्छे भाव में बैठे हैं, अच्छी राशि में बैठे हैं, वो अंश बल से मजबूत हैं, शुभ ग्रहों के दृष्टि से दृष्ट हैं और कोई अच्छे योग भी बना रहे हैं, तो ये शनिदेव जैसे मैंने जो बताया कि आपको ये, ये सब चीज़ें प्राप्त होने वाली है तो ये प्राप्त होंगी। परंतु यदि शनिदेव पीड़ित हैं, नीच के हैं, कोई खराब भाव में बैठे हुए हैं और पाप मध्यस्थ में हो गए या कोई दुर्योग बना रहे हैं, चंद्रमा शनि की युति है, या ऐसे कई सारे योग होते हैं और भी कई सारी महत्वपूर्ण बातें होती हैं। जैसे अब आपके ये जन्मांक में ये खराब स्थिति में है, साथ में नवमांश में भी हो गए, तो तब शनिदेव कहीं ना कहीं अच्छे रिजल्ट आपको नहीं दे पाएंगे। तब फिर आपको जो बातें बताई गई वो संभव है कि आपके साथ घटित ना हो, तो फिर आपको लग सकता है कि ये वीडियो में जो बताया गया वो सब झूठ है। तो इसीलिए प्रिय दर्शकों, अपनी जन्म कुंडली में शनिदेव की स्थिति देख लीजिए। इसके अलावा अब देखिए देवगुरु बृहस्पति की स्थिति, आपने वीडियो यदि देखा होगा तो आपको पता ही होगा। और साथ में राहु केतु का राशि परिवर्तन भी तीस अक्टूबर को होने जा रहा है। देवगुरु बृहस्पति अब चांडाल योग से भी मुक्त हो चुके हैं। तो ये कई सारे योग संयोग बन रहे हैं जिसकी वजह से ये सब चीज़ें आपको प्राप्त हो रही हैं और सभी ज्योतिषी आपको बता रहे हैं कि आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है। तो बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारे योग बन रहे हैं। अब प्रिय दर्शकों, हम बात कर लेते हैं उपाय की। तो उपाय की बात करें तो आपको शनिदेव के मंत्र का जो भी मंत्र बनता हो, या तो आप प्राम प्रीम प्रोम सा शनि नमः इसका, या आपसे जो मंत्र बनता हो उसका शनिदेव का मंत्र, और शनि चालीसा का भी आप पाठ कर सकते हैं, मंत्र जप कर सकते हैं, संध्या काल या तो रात्रि में कर सकते हैं। इस समय ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है। साथ में आपको हनुमान जी की आराधना करनी चाहिए, जिससे शनिदेव भी और भी अच्छे रिजल्ट देने वाले बनेंगे। और प्रिय दर्शकों, एक बात और महत्वपूर्ण कर लूँ मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि आपको शनिदेव से अच्छा रिजल्ट लेना है, चाहे आपकी जन्म कुंडली में हो, आप चाहे गोचर में हो, तो आप लोगों की हेल्प करिए। हेल्प कैसे करनी है आपको? लोगों को कुछ देना नहीं है, लोगों को इंडिपेंडेंट बनाना है। अर्थात जैसे मान लीजिए किसी को पैसे की ज़रूरत है, उसको पैसा दीजिए मत, आप उसको इतना समर्थ बनाइए। किसी को कपड़े की ज़रूरत है, उसको कपड़े मत दीजिए, उसको सामर्थ्य बनाइए कि वो खुद अपना कपड़ा जुटा सके। अर्थात लोगों को इंडिपेंडेंट बना के और सत्य के रास्ते में चल के, क्योंकि शनिदेव कौन से हैं? न्यायाधीश हैं। इसीलिए हमने लिखा कि ब्रह्मांड के सबसे ताकतवर ग्रह, क्योंकि शनिदेव के हाथ में क्या है? न्याय का दंड। जो गलत करता है, फिर जब शनि की दशा आती है, साढ़े साती आती है, ढैया आती है, तो शनिदेव उसको दंड देते हैं, नाको चने चबा लेते हैं। इसीलिए इनको कहते लोग कि इनकी दशा आई तो बहुत तकलीफ हुई। तकलीफ उनकी दशा की वजह से खाली नहीं हुई, आपने जो कर्म किया उसका आप भुगत रहे हैं, उसका भर रहे हैं, चाहे इस जन्म में या पूर्व जन्म में आपने किया है। तो शनिदेव इसीलिए कहा जाता है जिसके ऊपर रुष्ट हो जाएं तो राजा को भी रंक बनाने की क्षमता होती है शनिदेव के अंदर, और जिसके ऊपर खुश हो जाएं तो रंक को भी राजा बना देते हैं शनिदेव। इसीलिए जिनके ऊपर साढ़े साती ढैया चली वो जान चुके हैं कैसे राजा को रंक बनाते हैं। और जिनके ऊपर शुभ योग, जैसे सस नामक सस नामक पंच महापुरुष योग होता है, शनिदेव आपके बहुत अच्छे भाव में बैठ के बनाए हैं, तो बहुत सारे और भी अन्य योग, तो आपको मालूम पड़ता है कि हमने जीवन में भरे धीरे धीरे, क्योंकि शनिदेव बहुत धीमी गति है तो धीरे धीरे ही देते हैं, पर फिर शीर्ष में ले जाते हैं। इसलिए प्रिय दर्शकों, संभव है कि बहुत सारे लोग पहले ही वीडियो छोड़ के चले गए होंगे और बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि टाइम पास कर रहे हैं पंडित जी, परंतु ये सब बातें ज़्यादा जरूरी है समझना, जो कि पहले मैंने दो मिनट बताया कि क्या क्या होने वाला है। तो प्रिय दर्शकों, यदि आप अभी तक बने हैं तो एक बात और भी कह दूं कि आप कमेंट में जय शनिदेव लिख सकते हैं, क्योंकि लिखना नहीं है खाली आपको, साथ में जब लिख रहे हों उस समय आपको बोलना भी है। बाद में समय मिले ना मिले, इस समय आप लिख भी दीजिए, बोल भी दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।